Hello students, welcome again to learn with Ditiman. आज हम करने वाले हैं सामाजिक अध्ययन की जो आपकी ग्यारहवीं यूनिट है, बीमा एवं Banking प्रणाली। तो इसमें आपके syllabus के अंदर नया ये टॉपिक जुड़ा है, जिसमें हम पढ़ेंगे बीमा और बैंक के प्रकार, भारतीय रिजर्व बैंक, उसके कार्य, सहकारिता एवं उपभोक्ता जागरूकता। तो ये टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट रहता है क्योंकि यहाँ से तीन या चार क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलेंगे ही, क्योंकि आपकी हर यूनिट जो है उसमें से आपके तीन या चार क्वेश्चन जो है वो आने ही वाले हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है। आज हम करेंगे बीमा से संबंधित, नेक्स्ट टॉपिक हम करेंगे बैंक के प्रकार, ठीक है। तो उसके बाद हम धीरे-धीरे ये पूरा जो यूनिट है कंप्लीट कर देंगे। इसके अलावा जो भी नए टॉपिक हैं वो भी मैं करवाऊंगी, और क्योंकि आपके एग्जाम में जो नए टॉपिक हैं वहां से प्रश्न तो हंड्रेड परसेंट आएंगे ही। ये आरबीएसई की बुक से और कुछ एक्स्ट्रा जो है वो मैं यहाँ पर इंक्लूड करके आपको क्वेश्चन के माध्यम से करवाऊंगी, क्योंकि एक भी प्रश्न जो है वो आपके एग्जाम में छूटना नहीं चाहिए। इसके लिए आपको बहुत अच्छे से इन बातों को समझना है और याद भी रखना है। इसके साथ साथ टेस्ट जो है वो आपके यूनिट वाइज लिए ही जा रहे हैं। एक एक टेस्ट यदि आप देते जाएंगे तो आपकी तैयारी जो है वो और भी अच्छा तरीके से हो जाएगी। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन है, बीमा किसे कहते हैं? तो बीमा किसे कहते हैं? बीमा एक व्यक्ति और बीमा कंपनी के बीच एक समझौता होता है जिससे उस व्यक्ति की सारी जोखिम उस बीमा कंपनी को हस्तांतरित हो जाती है। तो याद रखना है कि बीमा क्या है। बीमा एक व्यक्ति और बीमा कंपनी के बीच में समझौता है जिससे व्यक्ति की सारी जोखिम जो है वो बीमा कंपनी को ट्रांसफर हो जाती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन टू, बीमा प्रीमियम किसे कहा जाता है? हमने सबसे पहले जाना बीमा किसे कहते हैं, जो कि एक समझौता होता है व्यक्ति और बीमा कंपनी के बीच में। अब हमें समझना है बीमा प्रीमियम किसे कहते हैं। व्यक्ति की सारी जोखिम को वहन करने के लिए बीमा कंपनी मासिक, अर्धवार्षिक या वार्षिक किस्तों में भुगतान प्राप्त करती है, जिसे बीमा प्रीमियम कहा जाता है। और इसके बदले बीमा कंपनी जो है वो क्या करती है, जोखिम वहन करने के लिए मुआवजा देती है। किसे देती है? उस व्यक्ति को जो उन किस्तों का भुगतान कर रहा है, ठीक है। तो उसे ही कहा जाता है बीमा प्रीमियम। नेक्स्ट क्वेश्चन थ्री, बीमा क्या है? तो बीमा हमने जाना कि एक समझौता होता है, तो इस तरीके से भी आपका ऑप्शन जो है वो आ सकता है कि बीमित एवं बीमाकर्ता के बीच एक अनुबंध ही क्या कहलाता है, बीमा कहलाता है, ठीक है। अब ये बीमित कौन होता है, बीमाकर्ता कौन होता है, ये भी हम जानेंगे। बीमित एवं बीमाकर्ता के बीच एक अनुबंध या एक समझौता ही बीमा होता है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर, बीमा कराने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं? बीमा कराने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं? तो इस व्यक्ति को ही बीमित कहते हैं या बीमाकृत कहते हैं। तो एग्जाम में यदि ये शब्द आता है बीमित या बीमाकृत, तो आप क्या करेंगे, उस व्यक्ति को कहेंगे जिसने बीमा करवाया है, ना कि उस बीमा कंपनी को। ठीक है, तो बीमा कंपनी को क्या कहते हैं, चलिए इसे हम जानते हैं। बीमा कंपनी को क्या कहते हैं, उस बीमा कंपनी को कहेंगे बीमा कर्ता। ठीक है, तो हमने क्या जाना कि बीमा कराने वाले व्यक्ति को कहते हैं बीमित या बीमाकृत, और बीमा कंपनी को कहते हैं बीमा कर्ता, और बीमा इन दोनों के बीच में एक समझौता या अनुबंध होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स, साधारण बीमा कौन-कौन से होते हैं? तो देखिए साधारण बीमा कौन-कौन से होते हैं, वाहन संबंधी बीमा, घर का बीमा, पशु बीमा, फसलों का बीमा, स्वास्थ्य बीमा, यात्रा बीमा। ठीक है, तो इन सभी का बीमा जो है वो एक व्यक्ति जो है वो करवा सकता है। तो साधारण बीमा के अंतर्गत वाहन, घर, पशु, फसल, स्वास्थ्य बीमा और यात्रा बीमा, ये सभी किसमें आएँगे, साधारण बीमा के अंतर्गत आएँगे। तो आप लोगों ने करवाया होगा कि जब आप अपनी गाड़ी का insurance करवाते हैं तो उसे साधारण बीमा के अंतर्गत ही गिना जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन सेवन, अन्य प्रकार की बीमा के लिए अंग्रेजी भाषा के किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? अब देखिए हमने जो अभी जाना कि जो साधारण बीमा है, जैसे वाहन का है, घर का है, गाड़ी का है, तो उसे तो हमने क्या कहा, उसे हमने कहा कि ये insurance है। तो अन्य प्रकार के बीमा के लिए अंग्रेजी भाषा में insurance वर्ड का यूज किया जाता है। किसका यूज किया जाता है? Insurance वर्ड का यूज किया जाता है। देखिए दो शब्द होते हैं, एक होता है insurance और एक होता है insurance. तो याद रखना है, जो साधारण बीमा के लिए जो वाहन, घर, गाड़ी, इन सब का कराया जाता है, तो इनका हम करवाते हैं insurance. तो insurance जो है वो किनका होता है, आगे के क्वेश्चन में हम इसे जानेंगे। जीवन बीमा क्या है? अब जीवन बीमा क्या होता है? बीमा पॉलिसी खरीदने वाले व्यक्ति की मृत्यु होने पर उसके आश्रित को बीमा कंपनी की तरफ से मुआवजा मिलता है। तो साधारण बीमा में हमने देखा कि हम किसी घर का बीमा करवा रहे हैं, वाहन का बीमा करवा रहे हैं, पशु का करवा रहे हैं, ठीक है, कृषि संबंधी यहाँ करवा रहे हैं। लेकिन जीवन बीमा के अंतर्गत क्या होता है? जीवन का बीमा होता है, यानी एक व्यक्ति जो है वो अपने जीवन का बीमा करवाता है, वो पॉलिसी जो है वो भरता है, ठीक है। तो पॉलिसी खरीदने वाले व्यक्ति की यदि मृत्यु हो जाती है तो उसके जो परिवार के सदस्य होते हैं, जो उस पर आश्रित होते हैं, उनको बाद में बीमा कंपनी की तरफ से मुआवजा जो दिया जाता है तो वही कहलाता है जीवन बीमा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नाइन, जीवन बीमा के लिए अंग्रेजी भाषा के किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो इसके लिए हम प्रयोग करते हैं insurance. देखिए ये क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में पूछा जाता है, क्योंकि आप फटाफट से ये कर देंगे जीवन बीमा के लिए अंग्रेजी भाषा के किस शब्द का प्रयोग किया जाता है, आपके ऑप्शन में आ जाएगा insurance, Insurance, दोनों या इनमें से कोई नहीं, तो आप फटाफट से insurance लगा देंगे तो वहां आपका गलत हो जाएगा। क्योंकि आपको याद रखना है जो हमने साधारण बीमा की बात की वहां हम insurance वर्ड का यूज कर रहे हैं, लेकिन जीवन बीमा के लिए अंग्रेजी भाषा का जो शब्द यूज होता है वह है insurance. ठीक है, स्पेलिंग जो है वो भी आप अच्छे से याद रखिएगा, A double S U R A N C E. Next है, किसका कथन है जोखिम के सामूहिक वाहन वहन को ही बीमा कहते हैं? जोखिम के सामूहिक वहन को बीमा कहते हैं, तो ये कथन है सर विलियम बेवरिज का। याद रखना है सर विलियम बेवरिज, इनका कथन है, ये कहते हैं कि जोखिम के सामूहिक वहन को ही बीमा कहते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन इलेवन, बीमा एक ऐसी योजना है जिसके अंतर्गत एक बड़ी संख्या में व्यक्ति मिलकर किसी एक व्यक्ति की जोखिम को अपने कंधों पर ले लेता है। यह कथन किसका है? तो बीमा क्या है? एक योजना है, इसके अंतर्गत बड़ी संख्या में व्यक्ति क्या करते हैं, मिलकर किसी एक व्यक्ति की जोखिम को अपने कंधे पर ले लेते हैं। ठीक है, बड़ी संख्या में व्यक्ति कौन? जो बैंक, जो कि बीमा कर रहे हैं, तो वो क्या करते हैं, एक व्यक्ति की जोखिम को अपने कंधों पर ले लेते हैं। तो इस कथन को किसने कहा है? ये कथन कहने वाले हैं मैगी। ठीक है, तो मैगी के अकॉर्डिंग जो है ये परिभाषा है, इसे भी आप याद रखेंगे। इसके बाद हम जो टॉपिक करेंगे उसमें हम देखेंगे बैंक। ठीक है, उसके बाद हम बैंक के प्रकार, रिजर्व बैंक और रिजर्व बैंक के कार्य, ये भी सभी टॉपिक जो है वो कंप्लीट करेंगे, जो कि आपके एग्जाम में पूरी पूरी आने की संभावना है। आपका ये टॉपिक है, इसमें से आपके दो या तीन प्रश्न जो है इन यूनिट, इस यूनिट में से आएंगे ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.